<clears throat> मेरी वॉइस सबको क्लियरली ऑडिबल है बेटा? मेरी वॉइस सबको क्लियरली ऑडिबल है बेटा? स्क्रीन सबको क्लियरली विजिबल है? Fine fine. So very warm good evening to all of you. This is Dolly Sharma, your own chemistry ma'am. And आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में जो हम वैलेंस बॉन्ड थ्योरी पढ़ रहे थे। क्लियर? यस बेटा, यस बेटा, मेरे नालायक आ गए हैं, बिल्कुल मैं कमेंट्स पढ़ रही हूँ। Good evening, good evening, good evening. चलो बेटा जल्दी से लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ब्रीफ कर देती हूँ जो हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था। उससे भी पहले बेटा लक्ष्य नीट 1.0 बैच में जो पीडब्ल्यू महारथी विनर्स हैं उनके नेम अनाउंस कर दिए जाएं बेटा। For the month of October to November in students ने बहुत अच्छे स्कोर ऑब्टेन किए हैं। यस बेटा, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। कौन है वो students? For example Kirti, Samar Thakur, Shamik, Rudrashish, Aditya, Mohammad, name complete नहीं है यहां पर, अमन, अतिथि, आदित्य राज, सुमित। नेक्स्ट है बेटा हमारे पास अभिषेक द जेन्यून। अरे भाई अपने नाम से ही टेस्ट दे दिया करो, अच्छा होगा। तो इन सभी स्टूडेंट्स के लिए क्लैपिंग हो जाए बच्चों। पीयूष, दीपेश, अनुमित्र चट्टोपाध्याय, अंश, वैशाली यादव, व्योम, आदित्य कुमार मिश्रा, किरण, प्रोनीत, अंशुमन बहल, अर्पित, ओम, सुंदर, सुंदरम, संदीप, दिग्विजय सिंह, राहुल, शैलेश, अनुराग, कार्बोकेटायन, सोनी, समृद्धि। नेक्स्ट बेटा जानवी, हर्ष, सुजल, सैनिटाइजर, ओवेस, संध्या, सानिया, श्रीजा, निकिता, सरा, कुलदीप, रुद्रा, सम्राट, प्रेमराज, जतिन, सयकदीप साहा एंड मोहम्मद। ये वो स्टूडेंट्स हैं बेटा जिन्होंने काफी अच्छे मार्क्स स्कोर किए हैं अक्टूबर नवंबर वाले मंथ में, राइट? तो बहुत अच्छी बात है, इन सभी स्टूडेंट्स को बहुत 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 सारी ब्लेसिंग्स। ऐसे ही आप मार्क्स ऑब्टेन करो बेटा, हाईएस्ट मार्क्स लाओ और ज्यादा इंप्रूवमेंट करो, ठीक है? जितना ज्यादा इंप्रूव करोगे बेटा उतना ज्यादा आपको फायदा होगा। रेस्ट आप लोगों के बोर्ड एग्जाम्स चल रहे हैं, राइट? तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट्स को उन बोर्ड एग्जाम्स के लिए all the very best. Third thing, आपके बोर्ड एग्जाम्स चल रहे हैं तो मुझे क्लास में पूरा ध्यान रखना है और इस चीज का हम ध्यान रखते चले आ रहे हैं कि आपको क्लास के बाद कुछ ना करना पड़े, राइट? तो लास्ट क्लास मैंने वन आवर की दी थी, रिकॉर्डेड दी थी, जिसमें मैंने वीबीटी को डिस्कस किया था।
उसको डिस्कस करने के बाद मैंने कुछ क्वेश्चन दिए थे, जिनमें दो क्वेश्चन में क्वेश्चन में ही थोड़ी सी मिस्टेक है, उसको हम जल्दी से करेक्ट कर लेते हैं, ठीक है? तो ये करेक्शंस है बेटा, ये वाला करेक्शन है लास्ट क्लास का, इसे भी अभी हम डिस्कस कर लेंगे, और इसमें भी करेक्शन है लास्ट क्लास का, इसे भी हम जल्दी से डिस्कस कर लेंगे। अगर मैं बात करूं बेटा वैलेंस बॉन्ड थ्योरी क्या है, तो काफी बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे क्योंकि वो इलेवेंथ से रिलेट नहीं कर पा रहे। बेटा इलेवेंथ क्लास में एक चैप्टर हुआ करता था जिसका नाम है केमिकल बॉन्डिंग, जहां पे आपने हाइब्रिडाइजेशन के बारे में पढ़ा था। बच्चों हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? Intermixing of atomic orbitals which are having of similar energy and वो फॉर्मेशन करते हैं हाइब्रिड ऑर्बिटल्स का, और वो हाइब्रिड ऑर्बिटल्स डिसाइड करते हैं कि मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री क्या होगी। लेकिन वहां पर हमने हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा था in terms of covalent bond, और यहां हम पढ़ रहे हैं in terms of coordinate bond. Simple, सब कुछ वही है, बस इतना सा डिफरेंस है बेटा कि कोवेलेंट बॉन्ड में क्या होता है, जब हम बॉन्ड बनाते हैं तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन देखते हैं। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में अगर दो के बीच में कोऑर्डिनेट बॉन्ड है तो दोनों इलेक्ट्रॉन पेयर, दोनों इलेक्ट्रॉन एक ही एटम देता है, तो उसके लिए सेंट्रल मेटल एटम अपना क्या करता है, वेकेंट ऑर्बिटल अवेलेबल करवाता है ताकि लिगेंड उसमें इलेक्ट्रॉन पेयर दे और कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करे। बहुत ही सिंपल सी थ्योरी थी, सिंपल सी थ्योरी थी बेटा, बस आपको क्या करना था, कुछ बच्चे बोल रहे थे मैम कंसेप्ट में डाउट आ रहा है कि हो क्या रहा है। अरे भाई सिंपल सा तो कंसेप्ट है, लिगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर रहा है, किसको डोनेट कर रहा है, सेंट्रल मेटल एटम को कर रहा है। उसको कहां इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर रहा है, उसके वेकेंट ऑर्बिटल। जिन वेकेंट ऑर्बिटल्स में वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर रहा है वो डिसाइड कर रहे हैं कि उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। हाइब्रिडाइजेशन पता चलेगा, उसके बाद ज्योमेट्री पता चलेगी, ज्योमेट्री पता चलेगी, उसके बाद शेप पता चलेगा, राइट। तो वीबीटी के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मैंने आपको क्या स्टेप्स बताए थे, सुनना ध्यान से। स्टेप नंबर वन, जब भी कोई कंपाउंड दिया जाता है सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि आपका जो सेंट्रल मेटल एटम है वो कहां से बिलोंग करता है, वो थ्री डी सीरीज का है, फोर डी सीरीज का है या फाइव डी सीरीज का है। अगर आपका सेंट्रल मेटल एटम फोर डी या फाइव डी सीरीज का है तो आपको ये चेक करने की जरूरत ही नहीं है कि लिगेंड कैसा होगा, उस केस में पेयरिंग होगी ही होगी। लेकिन अगर आपका सेंट्रल मेटल एटम कौन सी सीरीज से बिलोंग करता है बेटा, थ्री डी सीरीज से, फिर आप चेक करोगे उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट। अगर ऑक्सीडेशन स्टेट उसकी प्लस थ्री से ज्यादा आती है तो पेयरिंग होगी ही होगी, और अगर प्लस थ्री से कम आती है तब चेक करोगे लिगेंड।
अगर लीगेंड स्ट्रांग हुआ तो पेयरिंग करवानी है, अगर लीगेंड स्ट्रांग नहीं हुआ तो पेयरिंग नहीं करवानी है। पेयरिंग नहीं होगी, उसके बाद जो ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड के लिए, वो डिसाइड करेंगे कि उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा, उसके हाइब्रिडाइजेशन से शेप आएगी, शेप से आप सारी चीजें बता सकते हैं। एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि मैम आपने इसका रीजन नहीं बताया कि यहाँ पर पेयरिंग हो रही है, यहाँ पर पेयरिंग नहीं हो रही है। बेटा थ्योरी डॉली मैम ने नहीं दी है, थ्योरी वीबीटी किसने दी थी? हुंड्स एंड मुलिकन ने दी थी। और उनके अकॉर्डिंग उन्होंने क्या कहा, उन्होंने क्या कहा, सॉरी सिडविक ने दी थी, ठीक है, हम एमओटी पे पहुँच गए। उसने क्या कहा, उन्होंने जो एजम्पशंस लिए, ये तो उनकी थ्योरी का ड्रॉबैक है कि उन्होंने काफी ज्यादा अजम्पशंस लिए। अनुराग पूछ रहे हैं मैम अमोनिया स्ट्रांग है क्या? हाँ जी बेटा, कुछ के लिए वो स्ट्रांग है और कुछ के लिए वो वीक है, लेकिन हमने कंफ्यूज नहीं होना है। वो वीबीटी का ड्रॉबैक है, वो ड्रॉबैक मैंने एक्सेप्शन लास्ट क्लास में एक भी नहीं करवाया था, आज मैं सारे एक्सेप्शन करा दूँगी, आपको कहीं पे किसी तरह से कंफ्यूज नहीं होना है, हर तरीके के क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर लोगे, राइट बेटा। अब हम स्टार्ट करते हैं लास्ट क्लास के सारे होमवर्क वाले क्वेश्चंस, उनको कंप्लीट करते हुए हम इनके सारे ड्रॉबैक डिस्कस करेंगे। यस बेटा, पॉलिंग ने दी थी ये थ्योरी। लास्ट क्लास में बेटा पहला ही क्वेश्चन जो मैंने लिखा था, write the hybridization shape blah blah blah, जो भी मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ फॉलोइंग, उसका पहला पार्ट क्वेश्चन में था NiCl4 minus two. Clear क्या था बेटा? NiCl4 minus two. यहाँ पे क्या किया हमने, जब हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे तो हमने क्या देखा बेटा, यहाँ पे हमने यहाँ पे देखा कि निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है बेटा, three D eight four S two. लेकिन जब हमने इसका ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट किया तो वो Ni plus two था, प्लस टू था तो सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन निकलने चाहिए थे। हमने दो इलेक्ट्रॉन की जगह चार इलेक्ट्रॉन निकाल दिए और चार इलेक्ट्रॉन निकाल के हमने यहाँ पर गलती कर दी और थ्री डी सिक्स कर दिया, जो कि थ्री डी एट होना चाहिए था। ठीक है, तो लास्ट क्लास के इस क्वेश्चन को आपको कॉपी में करेक्ट करना है। क्या होगा बेटा, दो इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद थ्री डी सिक्स। क्लियर? अब जैसा कि मैं देख पा रही हूं सेंट्रल मेटल एटम जो है हमारा वो थ्री डी सीरीज का है, ठीक है, थ्री डी सीरीज का है। फिर हम अगर आगे की तरफ बढ़ते हैं तो उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट भी प्लस थ्री से कम है। फिर हमने जब लीगेंड देखा तो लीगेंड भी वीक है, और अगर लीगेंड वीक है तो बताओ बेटा, जल्दी से बताओ क्या यहाँ पर पेयरिंग होगी या नहीं होगी? तो यहाँ पर पेयरिंग नहीं होगी क्योंकि लीगेंड हमारा वीक है।
और अगर पेयरिंग नहीं होगी that means, तो यहाँ पर अब हमें निकालना है कि इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले हम लिख देते हैं no pairing, no pairing due to weak ligand, क्योंकि यहाँ पर लिगेंड कैसा है बेटा, वीक लिगेंड है। और अगर ऐसा है तो पेयरिंग अगर नहीं करवानी है तो ठीक है, बना देते हैं three D four S four P. Three D के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स बचे बेटा, सिक्स, तो one two three four five six, ये एक एस का और ये तीन पी के और आगे डी होता। और जैसा कि हमने कोऑर्डिनेशन नंबर देखा, हमें कितने खाली ऑर्बिटल चाहिए बेटा? अब क्या गलत हो गया, ओ ओ सच में फिर से गलत हो जाता। यस बेटा, थ्री डी एट होगा, क्लियर। तो एट इलेक्ट्रॉन्स बना देते हैं, सिक्स सेवन एट, क्लियर। अब फिर से पेयरिंग तो नहीं होगी, फिर इस केस में कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है बेटा, फोर, तो हमें कितने वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए, चार वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए। और अगर चार वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए तो हम कौन से वो चार वेकेंट ऑर्बिटल सिलेक्ट करेंगे बेटा, बस जहाँ से, जहाँ पे unfilled electrons, unfilled orbital start हो जाते हैं। एक अनफिल्ड ये हो गया, दो तीन चार, तो हमें चार वेकेंट ऑर्बिटल्स चाहिए थे। यही वो चार वेकेंट ऑर्बिटल्स हैं जिसमें हमारा लिगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर देकर कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। तो एक इधर अपना क्लोरीन इलेक्ट्रॉन पेयर देगा, एक इधर देगा, एक इधर देगा और एक इधर देगा। तो जो ऑर्बिटल्स हमने इन्वॉल्व किए हैं हाइब्रिडाइजेशन के लिए, उसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया बेटा, sp3। Shape tetrahedral, magnetic moment कितना आ जाएगा बेटा, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, टू, तो two into two plus two that is four to ज़ा एट, रूट एट आ गया and it is paramagnetic. Clear हो गया बेटा एकदम? देख लो एक बार ध्यान से सारे बच्चे, क्लियर हो गया बेटा एकदम? तो ये लास्ट क्लास में जो मिस्टेक हुई थी उसे हमने करेक्ट कर दिया। सब कुछ सेम था लेकिन हमारा मैग्नेटिक मोमेंट अलग आ रहा था। क्लियर बेटा? और ये छोटी छोटी मिस्टेक्स हमारे पूरे क्वेश्चन को गलत कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, ये क्वेश्चन भी हमने लास्ट क्लास में कवर किया था। यहाँ पे क्वेश्चन में ही मिस्टेक है, बाकी सब कुछ करेक्ट है, हमने सॉल्व भी ठीक किया है। क्वेश्चन में बस इतना सा करेक्शन करना है बेटा, FeCN6 ये माइनस फोर है, प्लस फोर नहीं। क्लियर? तो इसको नोट डाउन कर लेना बेटा, FeCN6 minus four है, प्लस फोर नहीं है, वो बाय मिस्टेक प्लस फोर हो गया, that was a mistake, उसको करेक्ट कर लेना। बाकी सॉल्यूशन अपना पूरा करेक्ट है। सॉल्यूशन आएगा तो क्या आएगा बेटा, Fe यहाँ पर कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेट में आ जाएगा? Fe यहाँ पर प्लस टू में आ जाएगा। Three D six four S two होता है, थ्री डी सिक्स हो जाएगा। और साइनाइड जो है ये एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो पेयरिंग होगी ही होगी। तो इस केस में three D four S four P, three D के ये जो पांच ऑर्बिटल्स हैं इनमें जब हम इलेक्ट्रॉन भरेंगे तो हम यहां पर पेयरिंग करवा देंगे। छह इलेक्ट्रॉन है, one two three four five six, one two three four five six, हमें सिक्स वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हो गया D two S P three, shape हो गया octahedral, magnetic moment zero, magnetic nature diamagnetic. जल्दी से देख लो बेटा ये दोनों क्वेश्चन, जल्दी से देख लो बेटा। ये लास्ट क्लास के वो दो क्वेश्चन हैं जिनमें आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे। अगर लाइव क्लास होती तो ऐसा नहीं होता क्योंकि आप लोग बता ही देते हो साथ साथ, ठीक है। यस बेटा, जिन्होंने होमवर्क किया है उन्हें ही मजा आएगा बेटा क्लास में। आ जाओ बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको ये वाला दिया था, क्लियर है? हाँ जी बेटा, होमवर्क था। पहला काम क्या था? सेंट्रल मेटल एटम को सिलेक्ट करना, और यहां पर जो सेंट्रल मेटल एटम है वो बिलोंग करता है 5D सीरीज से, दैट मींस पेयरिंग तो होगी ही होगी। क्लियर? तो यहां पे अब हम स्टार्ट करते हैं प्लेटिनम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है बेटा? Five D nine six S one. लेकिन यहां पर प्लेटिनम की ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया? फाइव डी एट, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन निकल गए। अब इसके दोनों इलेक्ट्रॉन निकल गए, रिप्रेजेंट करते हैं हम ऑर्बिटल्स को। ये हो गया फाइव डी, तो यहां पर आएगा सिक्स एस और सिक्स पी। आगे की तरफ बढ़ेंगे बेटा, तो ये हो गए बेटा फाइव डी के पांच ऑर्बिटल्स, ये सिक्स एस का ऑर्बिटल और ये सिक्स पी के तीन ऑर्बिटल। हमें आठ इलेक्ट्रॉन्स को फिलअप करना है और ये फैक्ट क्लियर हो चुका है दैट प्लेटिनम जो है वो कहां से करता है belong, belongs from five D series. और मैंने पहले ही लिखवा दिया था कि अगर सेंट्रल मेटल एटम फोर डी या फाइव डी सीरीज का होगा तो पेयरिंग होगी ही होगी। क्लियर? क्योंकि बेटा लिगेंड की जो स्ट्रेंथ होती है ना वो इंक्रीज होती चली जाती है जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप आते हैं। तो लिगेंड की स्ट्रेंथ इंक्रीज होने से क्या होता है, उसकी एनर्जी इंक्रीज होती है और वो इन इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग करवा देता है। अब हमें यहां पर इन आठ इलेक्ट्रॉन्स को फिलअप करना है, पेयरिंग करवा दो। क्लियर? पेयरिंग अकर्स। और जब हम पेयरिंग करवा देंगे तो आठ इलेक्ट्रॉन्स को भर दो बेटा जल्दी से।
One two three four five six seven eight. अब हमें क्या चाहिए बेटा? हमें अब चाहिए चार वेकेंट ऑर्बिटल, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है, यानी कि चार कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे। यहीं से स्टार्ट कर दिया, एक ने अपना इलेक्ट्रॉन पेयर यहाँ दिया, एक ने यहाँ, एक ने यहाँ। तो कौन से चार ऑर्बिटल इन्वॉल्व हुए हैं हाइब्रिडाइजेशन के अंदर? कौन से बेटा? DsP2। कौन सा बेटा? Dsp2। और जब जब इनर ऑर्बिटल इन्वॉल्व होता है हाइब्रिडाइजेशन में तो उसे हम और क्या कहते हैं बेटा? इसे हम कहते हैं इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। क्लियर है बेटा? क्या सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं? हाँ जी, जब जब dsp2 hybridisation होता है शेप कौन सी आती है बेटा? शेप कौन सी आती है? Square planar. कौन सी बेटा? Square planar. And if all electrons are paired तो नेचर इज डायामैग्नेटिक। और अगर हम बात करें मैग्नेटिक मोमेंट की तो वो तो जीरो आ जाना है, क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया था, <clears throat> सब बच्चे अपना आंसर मैच करेंगे बेटा। अगर आपने ईमानदारी से होमवर्क किया होगा तो आपको सारी चीजें क्लियर हो रही होंगी और आपके आंसर्स भी करेक्ट निकलेंगे। ठीक है, अगर इसकी शेप बनाना चाहें तो हम वो भी बना सकते हैं। कैसे देखना बेटा, क्या शेप बनेगी। स्क्वायर प्लेनर बोला ना, तो ये प्लेटिनम, ये हो गया क्लोरीन एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड के साथ, ये हो गया क्लोरीन एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड के साथ, ये हो गया क्लोरीन और ये हो गया क्लोरीन। ये हो गई बेटा इस मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर, स्क्वायर प्लेनर। नेक्स्ट देखेंगे बेटा यहाँ पर FeCl6 minus three. सबसे पहले हम देखेंगे कि Fe का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D six four S two, लेकिन यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट कितना आया बेटा आयरन का, कैलकुलेट करके देख लो। यहाँ पर इसका ऑक्सीडेशन स्टेट आएगा Fe का कितना बेटा, प्लस थ्री। अगर प्लस थ्री इसका ऑक्सीडेशन स्टेट आया है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया थ्री डी फाइव। अब जैसा हम देख पा रहे हैं central metal atom three D series का था, हाँ जी okay. Oxidation state plus three से या प्लस थ्री से कम हो, फिर हम लीगेंड चेक करते हैं। और लीगेंड कैसा है बेटा, लिगेंड इज वीक।
और अगर लिगेंड वीक है that means no pairing occurs, कोई पेयरिंग नहीं होगी। और अगर कोई पेयरिंग नहीं हो रही है तो देख लेते हैं बेटा इलेक्ट्रॉन्स को फिल करके फिर डिसाइड करेंगे कि इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। ये रहा फोर एस, ये रहा फोर पी और ये रहा फोर डी। क्लियर? इलेक्ट्रॉन्स को फिल किया, पाँच इलेक्ट्रॉन्स थे, one two three four five. अब इनको तो भूल जाओ, हमें चाहिए वेकेंट ऑर्बिटल, और वेकेंट ऑर्बिटल हम गिनना शुरू करें तो कितने चाहिए बेटा? छह, क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है? सिक्स। तो कौन कौन से हो गए? One two three four five six. यहां पर कितने वेकेंट ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हुए हैं बेटा? सिक्स वेकेंट ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हुए हैं। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया बेटा? इसका हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3d2। और यहां पर जो ऑर्बिटल्स डी के इन्वॉल्व हुए हैं वो अंदर वाले ना होकर बाहर वाले डी ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हुए हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे बेटा? इसे हम कहेंगे आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। नेक्स्ट बेटा, जब जब हाइब्रिडाइजेशन sp3d2 shape होती है ऑक्टाहेड्रल। मैग्नेटिक मोमेंट कितना आ गया बेटा? Under root of five into five plus two that is equals to root thirty five. Nature कैसा आ गया बेटा? पैरामैग्नेटिक। देख लो बेटा जल्दी से, यही आंसर आया है। देख लो बेटा ध्यान से एक बार जल्दी से। चलो बेटा ये दोनों क्वेश्चन सबको एकदम क्लियर है, जल्दी से बता दो बेटा, जल्दी से बता दो बेटा, ये दो टॉपिक सबको क्लियर हैं। अगर क्लियर हैं तो हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। क्लियर है बेटा? यस, ये दोनों टॉपिक क्लियर है ना एकदम? नाइस नाइस नाइस। ये दोनों क्वेश्चन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन होमवर्क में आपको दिया गया था बेटा, एकदम ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे बिल्कुल। NiCl six minus two, यहां पर निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है बेटा? यहां पे निकल का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है अगेन three D eight four S two. लेकिन जैसा कि हम देख पा रहे हैं यहां पर निकल की जो ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी वो ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी प्लस फोर, राइट? मानते हो नहीं मानते हो? अगर यहां पर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लिखें तो चार इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया थ्री डी सिक्स।
अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 3d6 हो गया तो ये रहा 3d 4s और ये रहा 4p ये 3d के हमारे पास पाँच ऑर्बिटल्स, ये 4s का एक ऑर्बिटल, ये 4p के तीन ऑर्बिटल। इसमें हमें छह इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं तो जल्दी से बता दो नालायकों, यहाँ पर पेयरिंग होगी या नहीं होगी? पेयरिंग होगी ही होगी, क्योंकि देख पा रहे हो oxidation state plus four, plus three से ज़्यादा है। और जब जब ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री से ज़्यादा होगी, पेयरिंग होगी ही होगी। तो यहाँ पर पेयरिंग करवाएँगे, पेयरिंग अकर्स, पेयरिंग होगी और पेयरिंग होने के बाद हम छह के छह इलेक्ट्रॉन्स को भर देते हैं। One, two, three, four, five, six. जैसा हम देख पा रहे हैं, हमें कितने खाली डिब्बे चाहिए बेटा? हमको चाहिए छह खाली डिब्बे। कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना है ना, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना है। हमने यहाँ पर छह इलेक्ट्रॉन, छह ऑर्बिटल्स देख लिए, तो कौन कौन से मिल गए? One, two, three, four, five, six. इन छह ऑर्बिटल्स में ये क्लोरीन लिगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर देगा और कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। अब यहाँ से जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन हुआ, कौन से ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हुए बेटा? दो डी के, एक एस का, तीन पी के। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया बेटा? D two S P three हो गया इसका हाइब्रिडाइजेशन। इसकी शेप हो गई ऑक्टाहेड्रल। और क्योंकि इनर ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हुए हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे बेटा? इसे हम बोलेंगे इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। और इस केस में यहाँ पर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं? जीरो। तो नेचर कैसा? डायामैग्नेटिक। और इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना हो गया बेटा? जीरो। क्लियर हो गया बेटा एकदम? देख लो ध्यान से बेटा, क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, platinum C N four whole minus two. अब इस केस में यहाँ पर सेंट्रल मेटल एटम जो प्लेटिनम है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है five D nine six S one, और यहाँ पर प्लेटिनम का ऑक्सीडेशन स्टेट आया प्लस टू, तो क्या हो गया बेटा इसका electronic configuration? That is five D eight. हमने यहाँ पर रिप्रेजेंट कर दिया बेटा five D six S six P. ये फाइव डी के हमारे पास फाइव ऑर्बिटल्स, ये सिक्स एस का एक ऑर्बिटल, ये सिक्स पी के तीन ऑर्बिटल। हमने जैसे ही देखा कि सेंट्रल मेटल एटम हमारा फाइव डी सीरीज से बिलोंग करता है, पेयरिंग होगी ही होगी। और अगर पेयरिंग होगी ही होगी, तो इस केस में इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा? देख लो बेटा ध्यान से, one two three four five six seven eight, हमें चाहिए फोर वेकेंट ऑर्बिटल्स, तो हम कहां से, कहां से स्टार्ट करेंगे बेटा? वन टू थ्री फोर, इन चार वेकेंट ऑर्बिटल में ये साइनाइड लिगेंड अपना एक एक इलेक्ट्रॉन पेयर देकर कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। क्लियर? तो जो चार ऑर्बिटल इन्वॉल्व हुए हैं वो कौन से हैं? D S P two. तो हाइब्रिडाइजेशन हो गया D S P two. जब जब हाइब्रिडाइजेशन D S P two होता है तो शेप कौन सा होता है, ज्योमेट्री कौन सी होती है बेटा? स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स। और अगर ये स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स है तो इसके सारे इलेक्ट्रॉन्स पेयर्ड हैं, तो इसका नेचर कैसा हो गया बेटा? डायामैग्नेटिक। और अगर ये डायामैग्नेटिक है तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट जीरो। इसकी शेप बना देते हैं बेटा, ये रहा प्लेटिनम, ये रहा साइनाइड, ये रहा साइनाइड, स्क्वायर प्लेनर है ना, टेट्राहेड्रल होता तो अलग तरीके से बनाते, ये रहा cyanide. That is the structure of platinum C N four whole minus two. यहां पर इसका बना देते हैं बेटा ऑक्टाहेड्रल निकिल, ये क्लोरीन, क्लोरीन, ये चार coordinate bond, chlorine, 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 ये हो गई इसकी octahedral geometry, that is minus two. Clear हो गया बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया था मैंने आपको होमवर्क में, ये लास्ट क्वेश्चन होमवर्क का, उसके बाद बेटा स्टार्ट हो जाएंगे थोड़े बहुत ऐसे केसेस जहां पे आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा। ध्यान से देखो बेटा इस क्वेश्चन को, यहां पर आयरन की अगर मैं बात करूं, क्या ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है? चेक कर लेते हैं। F E C N six whole minus four था, F E C N six whole minus four, question is repeating, छोड़ देते हैं बेटा। अब ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये एक एक्सेप्शन है, क्लियर? और इसका रीजन आज तक वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का एनसीईआरटी में करेक्ट नहीं दे रखा। दो लेवल के एग्जाम होते हैं बेटा केमिस्ट्री की अगर मैं बात करूं, एक होता है बेटा जो होता है अभी, यानी कि नीट का जो एग्जाम होता है, और एक होता है नेट का। नेट का होता है जो लोग मास्टर्स करते हैं केमिस्ट्री में, उसके बाद वो एमएससी के बाद नेट जेआरएफ का एग्जाम देते हैं, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, वहां पर भी कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री होती है, लेकिन वहां पर इसका एक्सप्लेनेशन अलग दिया गया है। लेकिन हमारे लिए रामायण, गीता, बाइबल, कुरान सब कुछ एनसीईआरटी है, तो हम एनसीईआरटी से बाहर न जाते हुए एनसीईआरटी के रीजन को वैलिड मानते हुए एनसीईआरटी के ही हाइब्रिडाइजेशन और ज्योमेट्री को याद करते हैं। हम जानते हैं वो गलत है, हम जानते हैं, आप नहीं जानते, हम जानते हैं वो गलत है, लेकिन अगर पेपर में क्वेश्चन आया तो वही आंसर करेक्ट होगा जो एनसीईआरटी में दिया है, इसीलिए हम वही समझेंगे यहां पर। क्लियर? तो अब जो बच्चे हैं, जो बच्चे हैं जो इरिलेवेंट चैट कर रहे हैं, बेटा आप क्लास छोड़ दो, आपके लिए बेटर रहेगा। और जो बच्चे होमवर्क करके आए थे वो जल्दी से रिप्लाई कर दो कि क्या उनके सारे आंसर्स करेक्ट हैं, क्योंकि अब हम बढ़ रहे हैं एक्सेप्शंस की तरफ। यहां पर देखो बेटा ध्यान से, सेंट्रल मेटल एटम कौन? कॉपर। कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है बेटा? कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D ten four S one, यही होता है बेटा। और यहां पर कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है बेटा? प्लस टू। अगर कॉपर की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन प्लस टू है तो यहां से दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, और अगर दो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया थ्री डी नाइन। अब देखो ध्यान से यहां पर अमोनिया, अमोनिया चाहे स्ट्रांग हो या वीक हो, लेकिन अगर नौ इलेक्ट्रॉन है तो पेयरिंग कराओ या ना कराओ कोई फर्क नहीं पड़ता। ये एक एक्सेप्शन है बेटा वैलेंस बॉन्ड थ्योरी का। यहां पे मैंने रिप्रेजेंट किया बेटा three D, four S, four P and four D. ये रहा थ्री डी के पांच ऑर्बिटल्स, ये फोर एस का एक ऑर्बिटल, ये फोर पी के तीन ऑर्बिटल और ये फोर डी के जो आगे आने वाला है उसके पांच ऑर्बिटल्स। अब इस केस में क्योंकि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है, अगर इसका कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है तो यहां पर क्या होना चाहिए बेटा? यहां पर चार हमें वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए थे। अमोनिया एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है। अमोनिया कैसा है बेटा? स्ट्रॉन्ग लिगेंड है। तो चाहे स्ट्रॉन्ग हो या वीक हो, यहां पर हमें नौ इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं, और जब हम वो नौ इलेक्ट्रॉन्स भरेंगे तो क्या होगा? One two three four five six seven eight nine. Pairing हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। अब होना क्या चाहिए था? होना यह चाहिए था कि इसका हाइब्रिडाइजेशन होना चाहिए था sp3, क्योंकि हम यहां से गिनना शुरू करते तो इसका हाइब्रिडाइजेशन होना चाहिए था sp3। लेकिन ये एक एक्सेप्शन है बेटा, याद रखना इसे। इसका ये जो एक इलेक्ट्रॉन होता है ये इस वेकेंट डी ऑर्बिटल में ट्रांसफर होता है। ये अमोनिया इतना स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता है कि इस इलेक्ट्रॉन को यहां से इस स्टेट में पहुंचा देता है। और यहां पर ये जो हमारा डी ऑर्बिटल होता है ये इन्वॉल्व होता है हाइब्रिडाइजेशन में, क्योंकि अब ये खाली हो जाएगा। तो इस केस में ये थ्री डी, ये फोर एस, ये फोर पी और ये फोर डी। अब ये जो वीबीटी जिन्होंने एक्सप्लेन किया उन्होंने इस रीजन को सही से एनसीईआरटी में जस्टिफाई न करते हुए बस बोल दिया कि इसका हाइब्रिडाइजेशन डीएसपी2 होगा।
और अगर इसका हाइब्रिडाइजेशन dsp2 होगा, क्यों? क्योंकि अब ये चार ऑर्बिटल इन्वॉल्व होंगे जहां पर ये अमोनिया अपना इलेक्ट्रॉन पेयर देकर कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा। और क्योंकि इसने ये चार ऑर्बिटल इन्वॉल्व किए हैं हाइब्रिडाइजेशन के लिए, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हुआ dsp2। dsp2 इसका हाइब्रिडाइजेशन हुआ तो इसकी शेप हुई स्क्वायर प्लेनर। और क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो नेचर हुआ पैरामैग्नेटिक, मैग्नेटिक मोमेंट हुआ one into one plus two that is root three. तो ये एक्सेप्शन है। होना चाहिए था, होना क्या चाहिए था, यहां पर से हम इलेक्ट्रॉन्स भरते, चार वेकेंट ऑर्बिटल उठाते और इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता। लेकिन यहां पे मैंने हाईलाइट किया है बेटा, इस बात को ध्यान देना। जब हम, हम लोग जब पढ़ते हैं ना इसे हाई लेवल के एग्जाम पे, नेट जेआरएफ में, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन पता है हम क्या पढ़ते हैं, sp2d। लेकिन इस sp2d के बारे में एनसीईआरटी ने जिक्र नहीं किया है। अगर ऑप्शन में sp2d हो तो वो भी एकदम करेक्ट है, क्योंकि जो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है बेटा वो ये है कि ये इलेक्ट्रॉन यहां ट्रांसफर होता है पी ऑर्बिटल के अंदर, और पी ऑर्बिटल के अंदर ट्रांसफर होने की वजह से इसका हाइब्रिडाइजेशन sp2d होता है। तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, आपको बस याद रखना है इस कॉम्प्लेक्स के लिए एक कॉन्ट्राडिक्शन है, और वो कॉन्ट्राडिक्शन ये है कि sp3 ना होकर इसका हाइब्रिडाइजेशन dsp2 होगा। That is exception number one. Clear? बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है बेटा, क्योंकि हम वही फॉलो करेंगे जो हमारी एनसीईआरटी कहती है। देख लो बेटा ध्यान से, क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अब मैं सारे एक्सेप्शन एक्सेप्शन आपके साथ डिस्कस कर रही हूं जहां पे आप कंफ्यूज हो सकते हो। क्लियर बेटा? यहां पे देखो ध्यान से, क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D five four S one. ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में तीन इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे, और तीन इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा बेटा? इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा थ्री डी थ्री। और अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थ्री डी थ्री होगा तो इस केस में ये रहा थ्री डी, ये रहा फोर एस, ये रहा फोर पी। अब इस केस में यहां पे अमोनिया है one two three four five one और ये रहा फोर पी। क्लियर? अब यहां पे क्वेश्चन अराइज होता है कि पेयरिंग होगी या नहीं होगी, तो आप लोग खुद बताओ बेटा, यहां पे पेयरिंग होगी या नहीं होगी ये हमें कैसे पता चलता था? हम लीगेंड देखते थे।
और अमोनिया क्रोमियम के साथ भी स्ट्रॉन्ग लिगेंड की तरह बिहेव करेगा, तो पेयरिंग होगी ही। लेकिन अगर हम थ्री इलेक्ट्रॉन्स को भर भी दें तो हमें खाली ऑर्बिटल्स कौन से मिल रहे हैं बेटा? One two three four five six. क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो हमें चार वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए। चार वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए तो यहाँ पर अमोनिया ने अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करके छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन कर दिया। और ये जो छह कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन कर दिया, कौन से ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हुए हाइब्रिडाइजेशन में? D2sp3। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हुआ D2sp3। और क्योंकि इनर ऑर्बिटल इन्वॉल्व हुए हैं हाइब्रिडाइजेशन में तो इसे हम बोलते हैं इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। क्या बोलते हैं बेटा? Inner orbital complex. और इस केस में इसका शेप क्या हो गया बेटा? ऑक्टाहेड्रल। अब आप यहाँ से मैग्नेटिक मोमेंट भी कैलकुलेट कर सकते हो। मैम ये एक्सेप्शन क्यों है? एक्सेप्शन इसलिए बेटा क्योंकि सेम एग्जांपल इसका इसके सामने लिखा हुआ है। इन दोनों का मेजर डिफरेंस पता है क्या है? कि यहाँ पर, यहाँ पर भी क्रोमियम का electronic configuration three D five four S one है, यहाँ पर भी क्रोमियम की प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट है, और तीन इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी थ्री डी थ्री हो जाएगा। लेकिन जो ये वाटर है ना, ये वाटर एक वीक लिगेंड है। वाटर वीक लिगेंड है तो पेयरिंग नहीं होनी चाहिए। पेयरिंग ना भी हो तो भी यहाँ पर इनर डी ऑर्बिटल्स ही इन्वॉल्व होने चाहिए थे हाइब्रिडाइजेशन में। इसका हाइब्रिडाइजेशन भी D2sp3 होना चाहिए था, लेकिन इसका एक्सेप्शनली हाइब्रिडाइजेशन होता है sp3d2, और ये कैसा कॉम्प्लेक्स है? Outer orbital complex. Ma'am ऐसा क्यों? बेटा इस ऐसा क्यों का रीजन अगर हम डिटेल में जाएँ तो बहुत ज्यादा डेप्थ में हो जाएगा। सिर्फ कुछ एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं, क्योंकि बेटा वीबीटी ने भी ये एजम्पशन लिया था कि कहाँ उसे पेयरिंग करवानी है, कहाँ पेयरिंग नहीं करवानी है। तो ज्यादा एक्सेप्शन नहीं है बेटा। एक ये कॉपर वाला एग्जाम्पल याद रखना, एक कोऑर्डिनेशन नंबर फोर वाला है, ऐसे ही मैं कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स वाला करवा दूँगी। अमोनिया बिहेव तो स्ट्रॉन्ग लिगेंड की तरह करता है, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता है कि इलेक्ट्रॉन को डी ऑर्बिटल में पहुँचा देता है, तो ये इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन करता है। करना चाहिए था आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स। यहाँ पर ये एक्सेप्शन है, डिफरेंस सिर्फ इतना है कि अमोनिया यहाँ पर स्ट्रॉन्ग लिगेंड की तरह बिहेव करता है और ये यहाँ पर वीक लिगेंड की तरह बिहेव करता है। दोनों में सिर्फ इतना डिफरेंस है, ये इनर ऑर्बिटल, ये आउटर ऑर्बिटल, शेप दोनों की ही, शेप दोनों की ही यहाँ पर क्या होगी? ऑक्टाहेड्रल।
क्लियर बेटा? नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास that is C O F six. अब इस सी ओ एफ सिक्स में सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेंट्रल मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालेंगे। कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D seven four S two. Cobalt की ऑक्सीडेशन स्टेट आई यहां से प्लस थ्री, तीन इलेक्ट्रॉन निकल गए तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया थ्री डी सिक्स। अब इस केस में, अब इस केस में यहां पर फ्लोरीन कैसा लिगेंड है बेटा? फ्लोरीन इज वीक लिगेंड। और अगर लिगेंड वीक है तो पेयरिंग होगी या नहीं होगी बेटा? नो पेयरिंग। यहां पर पेयरिंग नहीं होगी। तो ये रहा थ्री डी, ये रहा फोर एस, ये रहा फोर पी, तो ये थ्री डी के पांच ऑर्बिटल्स, ये फोर एस का एक ऑर्बिटल, ये फोर पी के तीन ऑर्बिटल। हमें छह इलेक्ट्रॉन भरने हैं और पेयरिंग भी नहीं करवानी, तो कैसे भरोगे बेटा? कैसे भरोगे? One two three four five six. और हमें कितने वेकेंट ऑर्बिटल्स चाहिए बेटा? हमें चाहिए सिक्स वेकेंट ऑर्बिटल्स। और सिक्स वेकेंट ऑर्बिटल्स चाहिए तो हम कहां से स्टार्ट करेंगे बेटा? यहीं से स्टार्ट करेंगे। तो कौन से सिक्स ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व हो रहे हैं बेटा हाइब्रिडाइजेशन में, जहां पर ये फ्लोरीन अपना इलेक्ट्रॉन पेयर देकर कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा? कौन से हो रहे हैं बेटा? That S P three D two. तो इसका हाइब्रिडाइजेशन आ गया S P three D two, shape हो गया इसका ऑक्टाहेड्रल। अगेन ये नेचर में हो गया पैरामैग्नेटिक, और इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना आ गया बेटा? Under root of four into four plus two, that becomes कितना बेटा? Root twenty four. क्लियर बेटा? अब जल्दी से ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व कर दो, आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ है नेक्स्ट वाला, और जल्दी से मुझे इसका हाइब्रिडाइजेशन बताओ। यस बेटा, जल्दी से, जल्दी से बताओ बेटा इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होगा। यस बेटा, F E H two O whole six. अगर आप पूछोगे वाटर कैसा लिगेंड है, तो वाटर एक वीक लिगेंड है। क्लियर? अब करो सॉल्व बेटा और मुझे इसका हाइब्रिडाइजेशन बताओ जल्दी से, जल्दी से बेटा।
यस बेटा, हो गया सबका, हो गया सबका। Ma'am what is the reason of exception? Alok Anand, आप अभी एक्सेप्शन पे अटके हुए हो, और अगर अटके रहोगे तो बहुत कंफ्यूज होगे बेटा। इसका दो तरीके का एक्सप्लेनेशन दिया गया है। अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड होता है तो वो इस एक इलेक्ट्रॉन को, वो इस एक इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर भी पहुँचाया हुआ है और यहाँ पर भी पहुँचाया हुआ है। इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग लिगेंड इतना रिपल्जन प्रोवाइड करता है, इतना एनर्जी उसका इंक्रीज कर देता है कि वो एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है। तो वो पी ऑर्बिटल में कहीं कहीं पे आप रिफ्रेशर्स में पढ़ोगे आपको पी ऑर्बिटल एक्सप्लेनेशन दे रखा है, कहीं पे डी ऑर्बिटल दे रखा है। आप तो दो चीज याद रखना बेटा, इस एग्जाम्पल के लिए हाइब्रिडाइजेशन sp2d और dsp2 ही करेक्ट है, जो कि आपको dsp2 ही मिलेगा। कभी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आपको dsp2 ही मिलेगा। क्लियर? रेस्ट कोई कंफ्यूजन यहाँ पे नहीं रखना है। क्लियर? तो ये जो डायरेक्ट डायरेक्ट वाली चीजें हैं इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, इसलिए मैंने एक्सेप्शन नहीं है ये, तो जहां एक्सेप्शन है बेटा वहाँ मैंने हाईलाइट किया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो बेटा, बिल्कुल सही जो कुछ बच्चों ने सॉल्व किया है। यहाँ पर आयरन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है बेटा? Three D six four S two होता है। दो इलेक्ट्रॉन निकल गए तो आयरन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया बेटा? Three D six. क्लियर? अब यहाँ पर ये बना दिया हमने थ्री डी, ये हो गया फोर एस, ये हो गया फोर पी और ये हो गया फोर डी। ये थ्री डी के हमारे पास पाँच ऑर्बिटल्स, ये फोर एस का एक, ये फोर पी के तीन और ये फोर डी के पाँच ऑर्बिटल्स। अब इस केस में यहाँ पर थ्री डी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं, थ्री डी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हैं और पेयरिंग नहीं होगी तो one two three four five six. हमें कितने वेकेंट ऑर्बिटल चाहिए बेटा? One two three four five six. जो छह वेकेंट ऑर्बिटल्स हम ले रहे हैं वो कौन से ले रहे हैं बेटा? एक एस का, तीन पी के, दो डी के। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हो गया S P three D two. क्योंकि बाहर वाले डी ऑर्बिटल इन्वॉल्व हुए हैं हाइब्रिडाइजेशन में, तो इसे हम कहते हैं आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स।
और क्योंकि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो इसे हम कहते हैं पैरामैग्नेटिक। और इसका मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो गया बेटा? Four into four plus two, कितना आ गया बेटा? रूट ट्वेंटी फोर। क्लियर है सबको एकदम? एब्सोल्युटली राइट बेटा, जिसका भी आंसर ये आया है। बेटा D two S P three कैसे? D two S P three यहां पर नहीं आएगा। क्लियर? जिनका करेक्ट है वेरी नाइस बेटा, वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा, यहां पर कोबाल्ट, यहां पर कोबाल्ट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D seven four S two. दो इलेक्ट्रॉन निकल गए तो cobalt plus two oxidation state में क्या आ जाएगा बेटा? थ्री डी सिक्स। जल्दी से बता दो बेटा यहाँ पे क्या आंसर आ जाना है। <coughs> बिल्कुल बिल्कुल बेटा, अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड है। क्या है बेटा? Strong ligand. Three D series में कोबाल्ट और निकल के लिए तो अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड ही होता है। क्लियर? तो यहाँ पे हमने रिप्रेजेंट कर दिया three D four S four P. Three D के अंदर पांच ऑर्बिटल्स होते हैं, फोर एस का एक, फोर पी के तीन ऑर्बिटल, छह इलेक्ट्रॉन हमको भरने हैं, पेयरिंग करवाना है, पेयरिंग करवाना है तो one two three four five six करवा दी पेयरिंग। अब हमें छह ऑर्बिटल्स कौन से मिल गए बेटा, वो डिसाइड करेंगे इसका हाइब्रिडाइजेशन। तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गया बेटा? D two S P three. Shape क्या हो गई? Octahedral. All electrons are paired. Nature कैसा हो गया? डायमैग्नेटिक। मैग्नेटिक मोमेंट कैसा हो गया? जीरो। क्लियर है बेटा एकदम? यस, जिनका आंसर यही आया है एब्सोल्युटली राइट बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन में मैग्नीज की अगर मैं बात करूं तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है three D five four S two. Manganese यहां पर प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो ये हो गया three D zero four S zero. और अगर थ्री डी में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है तो क्या होगा बेटा? Three D four S four P. Three D के पांच ऑर्बिटल्स होते हैं, क्लियर? फोर एस का एक होता है, फोर पी के तीन होते हैं। अब आप बताओ बेटा कि इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगा और शेप क्या आएगा। अब हम ये थोड़ी ना बोल सकते डी थ्री एस इसका हाइब्रिडाइजेशन है। बिल्कुल बेटा, इस M N O four minus का जो हाइब्रिडाइजेशन आया वो इसकी शेप से आया, और हमने इसकी शेप क्या पर क्या गलत हो गया बेटा ट्वेल्थ में यार, क्या गलत हो गया ट्वेल्थ में? D two S P three तो आएगा बेटा ऑक्टाहेड्रल। ट्वेल्थ रॉन्ग, ये थर्टींथ है ना, आ जाओ ट्वेल्थ पे।
Three D six S P three D two outer orbital complex three D में छह इलेक्ट्रॉन थे, छह इलेक्ट्रॉन भर दिए। अमोनिया वीक लिगेंड है, कोई पेयरिंग नहीं हुई। क्या गलत है बेटा ट्वेल्थ में बताओ जरा। जल्दी से बता दो बेटा ट्वेल्थ में क्या गलत है। क्यों करवाएँगे बेटा पेयरिंग ये भी बता दो चलो। जो बच्चे बोल रहे हैं कि ट्वेल्थ में पेयरिंग होगी, क्यों होगी? थर्टींथ गलत है, लो आ गए थर्टींथ पे। हाँ बेटा बताओ थर्टींथ में क्या गलत है? थर्टींथ वाले में क्या गलत है बेटा बोलो। थ्री डी सेवन होगा। ओके राइट बेटा, थ्री डी सेवन होगा। Yes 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 absolutely right बेटा। देख लो बेटा एक बार कोबाल्ट अमोनिया वाला, बिल्कुल बिल्कुल देख लो बेटा ध्यान से, यहाँ पर बिल्कुल ये भी एक्सेप्शन है, अच्छा याद दिलाया, एक्सेप्शन है बेटा बिल्कुल। एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद क्या हो गया बेटा, इसका electronic configuration three D seven हो गया। क्या हो गया? थ्री डी सेवन। एक और इलेक्ट्रॉन है तो वो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे प्रेजेंट है, और अगर वो ये एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर प्रेजेंट है तो होना क्या चाहिए था बेटा? होना ये चाहिए था कि हमें छह वेकेंट ऑर्बिटल्स चाहिए थे, छह वेकेंट ऑर्बिटल्स चाहिए थे तो हमारा आना चाहिए था D S P three D, लेकिन वो तो होता ही नहीं है। तो अगेन बेटा यहाँ पर भी बिल्कुल सेम वैसा एक्सेप्शन है जैसे कॉपर वाले एग्जाम्पल में था। ये इलेक्ट्रॉन एक एक्साइटेड स्टेट में जाएगा एक पी ऑर्बिटल के अंदर, और यहाँ से हमारे पास अब अगेन ये भी एक्सेप्शन है बेटा, एक ये वाला एक्सेप्शन और आपको याद रखना पड़ेगा। ये थ्री डी के पाँच ऑर्बिटल्स, ये फोर एस का एक, ये फोर पी के तीन और ये फोर डी के पाँच ऑर्बिटल्स। यहाँ पर भी बेटा ये एक इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में जाता है और जो इलेक्ट्रॉन्स, जो ऑर्बिटल्स यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन में इन्वॉल्व होते हैं वो कौन से होते हैं बेटा? D two S P three. तो ये एक D two S P three इसका हाइब्रिडाइजेशन होता है बेटा। शेप इसकी ऑक्टाहेड्रल होती है। मैग्नेटिक मोमेंट की अगर हम बात करें तो ये नेचर में पैरामैग्नेटिक हो जाता है और मैग्नेटिक मोमेंट हो जाता है one into one plus two that is root three. Clear है बेटा? बिल्कुल नहीं बेटा, ये एक्सेप्शन है, बिल्कुल सिर्फ दो एक्सेप्शन है हमारे पास, एक ये वाला और एक वो वाला, ये याद रखना पड़ेगा बेटा बिल्कुल।
अच्छा हुआ आप लोगों ने क्लास में ही रिकॉल करा दिया। वेरी नाइस बच्चों, एक्सेप्शन है, रिकॉल रखना इसे। क्लियर? यहाँ पर बेटा ये जो MnO4 minus है इसका हाइब्रिडाइजेशन इसकी शेप से डिसाइड हुआ है। अगर वीबीटी को फॉलो करते हैं और जब हम हायर क्लासेस में जाते हैं तो इसका हाइब्रिडाइजेशन D3s माना जाता है, लेकिन वो एनसीईआरटी ने मेंशन ही नहीं किया है। क्या एनसीईआरटी ने नाम भी नहीं लिया है और एनसीईआरटी इसको sp3 मानती है। क्यों? क्योंकि डीएनएफ ब्लॉक में हमने इसकी शेप देखी थी। इसकी शेप क्या होती है बेटा? MN double four O double bond O double bond O double bond O minus. इसकी शेप होती है बेटा टेट्राहेड्रल। क्या होती है बेटा? टेट्राहेड्रल। तो इसकी शेप से इसका हाइब्रिडाइजेशन आया। क्लियर? ये इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में गया बेटा पी ऑर्बिटल के अंदर, बिल्कुल यहाँ प्रेजेंट है। क्लियर? और इसका हाइब्रिडाइजेशन D2sp3 होता है, इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है। एक्सेप्शन है बेटा, हाईलाइट किया है मैंने ये। क्लियर? क्लियर है बेटा? दोनों एग्जाम्पल्स एकदम क्लियर है ना? तो ये वो चीज है बेटा जो हमें याद रखनी है। क्लियर? सिर्फ दो एग्जाम्पल्स, एक कॉपर वाला अमोनिया के साथ प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, एक कोबाल्ट वाला अमोनिया के साथ प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में। वो फोर कोऑर्डिनेशन नंबर वाला है, ये सिक्स कोऑर्डिनेशन नंबर वाला है। MnO4 minus में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं था। वीबीटी को फॉलो करते हुए आते तो इसका हाइब्रिडाइजेशन हम डिसाइड नहीं कर पा रहे थे। और अगर हम देखें तो इसका हाइब्रिडाइजेशन जो एनसीईआरटी में मेंशन है हमें वही मानकर चलना है, क्योंकि इसका हाइब्रिडाइजेशन इसकी ज्योमेट्री से आया है। क्लियर बेटा? नेक्स्ट देखो बेटा, नेक्स्ट है हमारे पास इसकी लिमिटेशंस। क्या क्या लिमिटेशंस है बेटा? वही जो आप सबके मन में डाउट आ रहा है। क्या डाउट आ रहा है बेटा? Number one, fail to explain nature of ligand. Clear? इन्होंने लीगेंड का नेचर सही से एक्सप्लेन नहीं किया। ये जो स्ट्रॉन्ग लीगेंड है, ये जो वीक लीगेंड है, ये वीबीटी ने एक्सप्लेन नहीं किया। स्ट्रेंथ ऑफ लीगेंड वीबीटी ने नहीं बताया। और फिर मैम हम कैसे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, ये मैंने आपको ट्रिक्स बताए थे, कब पेयरिंग करवाओ कब पेयरिंग मत करवाओ, क्योंकि वीबीटी ने ये एक्सप्लेन नहीं किया था। वीबीटी ने तो एग्जाम्पल्स दे दिए और उनका नेचर बता दिया, जहाँ मन हुआ वहाँ पेयरिंग करवाई, जहाँ मन नहीं हुआ वहाँ पेयरिंग नहीं कर पाई, जैसे अभी हमने एग्जाम्पल्स देखे थे जो कि एक्सेप्शन है हमारे पास। लेकिन बेटा ये कंसेप्ट, वो ट्रिक आप हर एग्जाम्पल में अप्लाई कर सकते हो एक्सेप्ट एक्सेप्शंस। तो ये ड्रॉबैक है वीबीटी के कि उसने ना तो स्ट्रेंथ ऑफ लीगेंड के बारे में बताया, ना ये बताया कि पेयरिंग कर क्यों रहे हैं, स्ट्रेंथ स्ट्रॉन्ग लीगेंड है वीक लीगेंड है, ये उसने नहीं बताया।
ये एक्सेप्शन था बेटा। नेक्स्ट पॉइंट बेटा, do not predict quantitative estimation of stability of complex. जब भी हम किसी भी कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की बात कर रहे हैं, उसने नहीं बताया कि वाई, क्यों वो कंपाउंड स्टेबल है, क्यों वो कंपाउंड स्टेबल नहीं है। इन्होंने बहुत सारे एजम्पशंस को कंसीडर किया, मानकर चले, ये मानकर ही तो चल रहे थे, तभी तो कहीं पेयरिंग करवा रहे थे, कहीं पेयरिंग नहीं करवा रहे थे, क्योंकि वीबीटी ने एक्सप्लेन नहीं किया strength of ligand. I am repeating again and again कि वीबीटी ने एक्सप्लेन नहीं किया है strength of ligand. Do not predict the exact geometry in coordination number 4 and 5। जब हम बात करें कोऑर्डिनेशन नंबर 4 और 5 की, तो कहीं कहीं पे उसने टेट्राहेड्रल बताया, कहीं कहीं पे उसने स्क्वायर प्लेनर बताया, किस बेसिस पर बताया उसको भी सही से एक्सप्लेन नहीं किया, बस बता दिया इसका ज्योमेट्री ये होगा, इसका शेप ये होगा, इसका मैग्नेटिक नेचर ये होगा। वो तो हमने ट्रिक्स निकाली जिससे हम सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर पाए, क्योंकि हम इतना थ्योरी थोड़ी ना याद रख सकते थे, राइट बच्चों। तो वो ट्रिक आप हर क्वेश्चन में अप्लाई करो, आप सबका क्या क्या बता सकते हो बेटा, सबका हाइब्रिडाइजेशन बता सकते हो, शेप बता सकते हो, मैग्नेटिक नेचर बता सकते हो और उसका मैग्नेटिक मोमेंट भी कैलकुलेट कर सकते हो, राइट। नेक्स्ट बेटा, colour and spectral properties of complexes के बारे में भी नहीं बताया। कलर, कलर से क्या मतलब है कि वो कंपाउंड कलर देगा या नहीं देगा। डी एंड एफ ब्लॉक में हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी डी ब्लॉक एलिमेंट्स की कि वो डी डी ट्रांजिशन करते हैं। यहां पर हम उस डी डी ट्रांजिशन के बारे में पढ़ेंगे क्रिस्टल फील्ड थ्योरी के अंदर। वीबीटी ने वो एक्सप्लेन नहीं किया, ना ही इसकी स्पेक्ट्रल प्रॉपर्टीज के बारे में बताया। बिल्कुल कुणाल गांधी बेटा, हम अब केबीडी भी खेलेंगे, कौन बनेगा डॉक्टर, लेकिन उसके लिए पहले कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो अब मैं वीबीटी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी को 5 मिनट में कंक्लूड कर देती हूं, सुनना ध्यान से, ठीक है। क्या थ्योरी थी कि जो हमारे पास कॉम्प्लेक्स होता है उस कॉम्प्लेक्स के अंदर सेंट्रल मेटल एटम होता है और लिगेंड होते हैं। दोनों क्या होते हैं हमें पता है, central metal atom central metal atom होता है। लिगेंड क्या होते हैं, वो ग्रुप ऑफ एटम जिनके पास इलेक्ट्रॉन पेयर होते हैं, जिनको देकर वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना सकते हैं। तो वीबीटी क्या कहती है कि जो सेंट्रल मेटल एटम है वो प्रोवाइड करेगा लिगेंड को रिक्वायर्ड नंबर ऑफ ऑर्बिटल, और कितने ऑर्बिटल खाली चाहिए होंगे वो डिसाइड होता है कोऑर्डिनेशन नंबर से, और वो लिगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर देकर कोऑर्डिनेट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। जो वेकेंट ऑर्बिटल्स इन्वॉल्व होते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने के लिए वो उसका हाइब्रिडाइजेशन डिसाइड करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन उसका शेप डिसाइड करेगा। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो पैरामैग्नेटिक, और अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट नहीं है तो डायामैग्नेटिक। तो इसके लिए अब हमें ध्यान देना है कि हमें क्वेश्चन सॉल्व कैसे करना है। सबसे पहले ध्यान दो क्वेश्चन में लिखे सेंट्रल मेटल एटम को, सेंट्रल मेटल एटम चेक करो।
अगर वो थ्री डी सीरीज का है या वो फोर डी या फाइव डी सीरीज का है। फोर डी फाइव डी series क्या है ये आपको पता है। थ्री डी सीरीज का अगर सेंट्रल फोर डी फाइव डी का निकले पेयरिंग होगी ही होगी, लेकिन अगर थ्री डी का निकले तो चेक करोगे ऑक्सीडेशन स्टेट। अगर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री से ज्यादा है पेयरिंग होगी, लेकिन अगर ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री से कम है तो उस केस में चेक करोगे लीगेंड। अगर लीगेंड स्ट्रांग है पेयरिंग होगी, लीगेंड स्ट्रांग नहीं है पेयरिंग नहीं होगी। ये सब करने के बाद आप हाइब्रिडाइजेशन डिसाइड कर सकते हो, शेप डिसाइड कर सकते हो, मैग्नेटिक नेचर डिसाइड कर सकते हो। ये डिसाइड करके आप आंसर कर सकते हो क्वेश्चंस के, जैसे क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। क्लियर? तो अब इस केस में यहाँ से ये चारों एप्लीकेशन पे बेस्ड ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ध्यान क्या देना है, मैंने आपको लास्ट क्लास में स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज लिखवा दी है, लेकिन वो क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में दी गई थी, ना कि वीबीटी में। मैम आपने हमको क्यों लिखवाया? ताकि आप वीबीटी के सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व कर पाओ, आपको रटना ना पड़े कि ये इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है या आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है, ये पैरामैग्नेटिक है या डायमैग्नेटिक है, इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना होगा। आप उस ट्रिक को फॉलो करते हुए सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। क्लियर है बेटा? आगे बढ़ते हैं। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बेटा next theory and one of the most important theory, जिसका नाम है crystal field theory. Clear? Crystal field theory के बारे में पहले मैं आपको शॉर्ट में थोड़ा सा रफली समझाना चाहूंगी। सुनना बेटा, रफ में समझते हैं हम क्रिस्टल फील्ड थ्योरी को। देखो बेटा, क्रिस्टल फील्ड थ्योरी है वो किस मोटो पे काम करती है, वो सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी। किस कंसेप्ट पे काम करती है बेटा, पहली बात दोनों में ही एक बात बताओ, हम ये थ्योरी कौन से चैप्टर में पढ़ रहे हैं? कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, राइट? और यहां पर जितनी भी थ्योरीज हैं वो किस पे हैं? बॉन्डिंग इन कॉम्प्लेक्स। और कॉम्प्लेक्स में कौन सी बॉन्डिंग होती है? कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है, जिसके लिए सबसे पहले हमने पढ़ी वर्नर थ्योरी। वर्नर ने अपना एक्सप्लेनेशन अलग दिया कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड कैसे बनते हैं, राइट? हमने समझा था, जहां से हमने सारी चीजें कैलकुलेट करना सीखा था, कंडक्टर है, नॉन कंडक्टर है, रेशियो क्या होगा, कितने एजीसीएल मोल्स बनेंगे, कितने काउंटर आयंस होंगे, कितने लीगेंड होते हैं, प्राइमरी वैलेंसी, सेकेंडरी वैलेंसी, उसने अपना एक्सप्लेनेशन दिया। नेक्स्ट हमने डिस्कस किया इफेक्टिव एटॉमिक नंबर, थर्ड हमने डिस्कस किया valence bond theory, and fourth the most important theory of this chapter crystal field theory, जहां से हम मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं। क्लियर? वीबीटी से भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है, लेकिन समझ में आना चाहिए कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट क्लियर होगा ना बेटा तो ये भी समझ आएगा कि आगे जाके करना क्या है। मतलब एप्लीकेशंस बेस्ड क्वेश्चन में बहुत मजा आने वाला है। ठीक है, सुनना ध्यान से, समझना ध्यान से। बेटा क्रिस्टल फील्ड थ्योरी बेस्ड है इस कंसेप्ट पे। पहली बात वीबीटी से एकदम डिफरेंट है, वर्नर से एकदम डिफरेंट है। ये थ्योरी सिर्फ और सिर्फ डी ऑर्बिटल्स को कंक्लूड करती है, कंसीडर करती है। क्या होते हैं डी ऑर्बिटल्स? बेटा डी के वही पाँच ऑर्बिटल्स जो आपने ग्यारहवीं कक्षा के स्ट्रक्चर ऑफ़ एटम में डी ऑर्बिटल के बारे में पढ़ा था। डी के पाँच ऑर्बिटल होते हैं। कौन कौन से होते हैं बेटा? D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square, D Z square. ठीक है, अब क्रिस्टल फ़ील्ड थ्योरी में जो साइंटिस्ट थे हमारे, उन्होंने क्या किया? सेंट्रल मेटल एटम और लिगेंड, सेंट्रल मेटल एटम और लिगेंड को क्या माना बेटा? पॉइंट चार्जेस माना। क्या माना बेटा? पॉइंट चार्जेस। पॉइंट चार्जेस का मतलब क्या है बेटा? पॉइंट चार्जेस मतलब एक चार्ज की तरह मानकर चल रहा है। अगर सेंट्रल मेटल एटम अपना पॉजिटिव चार्ज है तो लिगेंड अपना नेगेटिव चार्ज है। ठीक है भाई। और अगर ये पॉइंट चार्जेस हैं तो इनके बीच में कौन सा अट्रैक्शन होगा? इनके बीच में होगा electrostatic force of attraction between oppositely charge ions होता है, और इनके बीच में जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ़ अट्रैक्शन है ये दो तरीके के फोर्स एग्जर्ट करता है। कौन से दो तरीके के फोर्स एग्जर्ट करता है मैम? जो सेंट्रल मेटल एटम है वो पॉजिटिव चार्ज की तरह बिहेव कर रहा है, तो लिगेंड जो है वो लिगेंड के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन, वो इस सेंट्रल मेटल एटम के पॉजिटिव चार्ज के साथ अट्रैक्शन भी दिखा रहे हैं। साथ के साथ जो हमारा सेंट्रल मेटल एटम है उसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन भी तो होंगे, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन खुद कैसे होते हैं? नेगेटिवली चार्ज्ड। और लिगेंड के पास भी नेगेटिवली चार्ज फॉर्म में इलेक्ट्रॉन पेयर होता है। तो लिगेंड जब सेंट्रल मेटल एटम को अप्रोच करता है, अप्रोच करता है तो दो तरीके के फोर्स एग्जर्ट करता है, एक फोर्स ऑफ़ अट्रैक्शन, एक फोर्स ऑफ़ रिपल्जन। तो जब अट्रैक्शन होता है तो एनर्जी क्या होती है? डिक्रीज होती है। और जब रिपल्जन होता है तो एनर्जी इंक्रीज होती है, राइट? अट्रैक्शन होता है तो एनर्जी डिक्रीज और रिपल्जन होता है तो एनर्जी इंक्रीज होती है। तो वही डी ऑर्बिटल जिनको हम डीजनरेट ऑर्बिटल्स कहते थे, जिनकी एनर्जी पाँच ऑर्बिटल की एकदम बराबर होती थी, वो कौन से पाँच ऑर्बिटल हुआ करते थे बेटा डीजनरेट ऑर्बिटल? वो पाँच डीजनरेट ऑर्बिटल हमारे पास ये हुआ करते थे। क्लियर? जब इनको एनर्जी दी गई, एनर्जी कहाँ से मिल रही है? लिगेंड। एनर्जी दी गई तो क्या हुआ? पहले तो पाँचों के पाँचों ऑर्बिटल्स की एनर्जी इंक्रीज हुई, मतलब पाँचों की एक साथ इंक्रीज हुई। लेकिन फिर क्या हुआ?
जब लीगेंड ने और क्लोजली अप्रोच किया उस सेंट्रल मेटल एटम को, तो अट्रैक्शन तो हो ही रहा था, लेकिन रिपल्जन भी होने लगा। और रिपल्जन होने से पता है क्या हुआ? रिपल्जन होने से इस डी के जो पाँच ऑर्बिटल थे, जिसको अब तक हम डीजनरेट ऑर्बिटल्स बोल रहे थे, बोले तो वो पाँच ऑर्बिटल जिनकी एनर्जी एकदम बराबर होती है, उनकी हो गई स्प्लिटिंग। क्या हो गई बेटा? स्प्लिटिंग। वो बंट गए, वो दो पार्ट में बट गए। एक हमारे पास आए कौन से बेटा? एक हमारे पास आए ईजी और एक हमारे पास आए टी टू जी। क्या है बेटा? एक आए हमारे पास ईजी और टी टू जी, एक आए हमारे पास टी टू जी बेटा, और एक आए ईजी। मैम ये टी टू जी और ईजी क्या होते हैं, सब एक्सप्लेन करेंगे बेटा, सुनना ध्यान से। क्लियर? पहले तो ये बता दो डी के पाँच ऑर्बिटल्स कौन से होते हैं? तो डी के क्यों इंक्रीज हुई? रिपल्जन, रिपल्जन हुआ इसलिए एनर्जी इंक्रीज हुई। लिगेंड के जो इलेक्ट्रॉन पेयर थे और जो सेंट्रल मेटल एटम के वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे, दोनों में रिपल्जन हुआ। इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को रिपल्जन करता है, ठीक है, लाइक तो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, रिपल्जन की वजह से एनर्जी इंक्रीज हुई। क्लियर? तो ये टी टू जी ई जी क्या होते हैं बेटा? टी टू जी जो होते हैं ना, इसका फुल फॉर्म होता है ट्रिपली जेरेड। क्या? ट्रिपली जेरेड। और जेरेड का मतलब होता है बेटा सिमेट्रिक। और ईजी का फुल फॉर्म होता है बेटा evenly gerade. Evenly gerade that means even. अभी क्या मतलब है बेटा? डी के टोटल पाँच ऑर्बिटल्स थे, कौन कौन से थे? D X Y, D Y Z, D Z X. ये तीनों जो ऑर्बिटल थे, ये कौन से ऑर्बिटल थे बताओ? इन बिटवीन द एक्सेस वाले। और बाकी दो कौन से थे बेटा? D X square Y square, D Z square. ये दोनों कैसे थे? ऑन the axis वाले। तो वो डी के पाँच ऑर्बिटल जो अब तक बराबर एनर्जी रख रहे थे, अब वो दो भाग में बट गए। वो तीन ऑर्बिटल जो इन बिटवीन द एक्सिस वाले थे, उनकी एनर्जी तो अब भी बराबर है, इसलिए हम उसे बोलते हैं ट्रिपली जेरेड। वो तीन ऑर्बिटल जो अब भी सिमेट्रिक है, जिनकी एनर्जी अब भी बराबर है। लेकिन वो दो जो ऑन the axis थे, कौन कौन से? D X square Y square, D Z square, क्योंकि वो दो है और two is a even number, तो इसे हम बोलते हैं इवनली जेरेड। क्या टी टू जी और ई जी का मतलब समझ में आया? जल्दी से बता दो बेटा। इनमें से एक का नाम है D X square Y square और एक का नाम है डी जेड स्क्वायर। एक हो गया डी एक्स वाई, एक हो गया डी वाई जेड और ये हो गया डी एक्स जेड। और ये तीनों कौन से हैं बेटा? इन बिटवीन द एक्सेस वाले।
और ऊपर वाले दो कैसे हैं बेटा? ऊपर वाले दो हैं ऑन the axis वाले। क्लियर? तो यहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन हुआ इन डीजनरेट ऑर्बिटल्स का। इन दोनों को जो सेपरेट करता है इसे हम बोलते हैं क्या बेटा? बैरी सेंटर। क्या बोलते हैं बेटा? बैरी सेंटर। क्लियर? और इस केस में ईजी के साथ डिस्टेंस कितना चलता है और टी टू जी के साथ डिस्टेंस कितना चलता है। ईजी के साथ और टी टू जी के साथ का 0.4, 0.6, बिलो द प्लेन वाले माइनस में, अबव द प्लेन वाले पॉजिटिव में। ये डायग्राम समझ में आना चाहिए तीनों के लिए। किस किस के लिए पढ़ना है बेटा? ऑक्टाहेड्रल के लिए, टेट्राहेड्रल के लिए और स्क्वायर प्लेनर के लिए। तो अब एक अगर इमेज, अगर एक टीजर क्लियर हो गया हो तो ट्रेलर की तरफ चलते हैं। ट्रेलर होगा तो पिक्चर भी देख लेंगे, पिक्चर भी देख लेंगे तो क्लाइमैक्स एकदम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो अब कहानी कहाँ से शुरू होती है? कहानी शुरू होती है यहाँ से कि कब टी टू जी नीचे होंगे, कब टी टू जी ऊपर होंगे। क्योंकि टी टू जी नीचे होंगे ऊपर होंगे ये कैसे डिसाइड होगा? ये डिसाइड होगा कौन ज्यादा रिपल्जन फील कर रहा है। जहाँ पर रिपल्जन ज्यादा है, क्योंकि टी टू जी बोले तो इन बिटवीन द एक्सिस वाले तीन ऑर्बिटल और ईजी बोले तो ऑन द एक्सिस वाले दो ऑर्बिटल। अगर ऑन द एक्सिस वाले दो हैं तो ऑन द एक्सिस वालों की एनर्जी ज्यादा कब होगी? जब ऑन द एक्सिस वाले रिपल्जन ज्यादा फील करेंगे। और ऑन द एक्सिस वाले रिपल्जन ज्यादा फील कब करेंगे? जब लिगैंड सेंट्रल मेटल एटम को ऑन द एक्सिस अप्रोच करेगा। और ऐसा कहाँ होगा अभी डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो अब थोड़ा सा, थोड़ा सा हम बढ़ते हैं थ्योरी की तरफ, क्योंकि मैंने एक्सप्लेन कर दिया तो अब आपको ये पॉइंट्स समझ में आ जाएँगे। क्लियर? यस बेटा, आ जाओ बेटा, जो जो मैंने बोला वो एक्सप्लेन कर देते हैं। क्या बोला बेटा मैंने? पहला स्टेटमेंट प्रपोज्ड बाय साइंटिस्ट के नाम है बेटा Hans Bethe and Hasbrouck Van Vleck. Clear? क्या साइंटिस्ट के नाम पूछे जाएँगे? नहीं बेटा। बेटा एक बच्चा है शाह फैज, बस करो मैम प्लीज, अब ऊपर से जा रहा है मेरे, कसम से बेटा, कसम से क्लास से बाहर चला जा, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, दो दिन बाद वैसे भी क्लासेस ऑफ हो ही रही है ना बेटा, आपको लीव मिल रहा है ना पेपर्स के लिए, मिल रहा है ना, 9 से 18, पता चल गया होगा, नहीं पता चला हो तो मैं बता दूँ। ऊपर से जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर? ये दो तीन बच्चे हैं बेटा, इनका काम है सिर्फ स्पैमिंग करना। एक है मोहम्मद फैज करके, जब कुछ भी नेगेटिव होता है उनको लेक्चर में आके नेगेटिव बोलना होता है, उनको पढ़ने से कोई मतलब नहीं है। वो आपने थ्री इडियट्स मूवी देखी है बेटा? थ्री इडियट्स में एक था ना साइलेंसर, उसका नाम क्या था कुंदन? मूवी देखी है थ्री इडियट्स? नहीं देखी? उसमें एक था, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा है, आप लोग याद दिला दोगे देखना अभी। उसका नाम ना कुछ ऐसा ही था, क्या नाम था बेटा उसको ना शॉर्ट में सब साइलेंसर बोलते थे। पता है उसका काम क्या होता था? उसका काम पता है क्या होता था बेटा? खुद तो रट्टा मारता ही था। चतुर, हाँ चतुर, पूरा नाम मुझे अभी भी याद नहीं आ रहा उसका, बड़ा इंटरेस्टिंग सा नाम था ना, इसलिए बार बार पूछ रही हूँ। कसम से बेटा वो बच्चा पता है क्या करता था? ये ये पिक्चर ना कभी कभी हमें सिखा जाती है बहुत कुछ चीजें। वो खुद तो पढ़ता था, नहीं पढ़ता था अलग बात, ठीक है। उसका काम क्या था? दूसरों को डिस्टर्ब करना, और दूसरों को डिस्टर्ब करने के लिए वो दूसरों के रूम में मैगजीन डाल देता था ताकि बाकी लोग ना पढ़े। हाँ, चतुर रामलिंगम जो भी था वो, ठीक है। दूसरों के रूम में मैगजीन डाला, दूसरों को डिस्टर्ब करना ताकि वो ना पढ़े। तो वही वो जो स्पैमर है ना हमारी क्लास में, वो वैसे ही बच्चे हैं। वो क्या करते हैं, खुद को पढ़ने लिखने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। मैं बहुत टाइम से अवॉइड कर रही थी कि ऐसी चीजें ना बोलो क्लास में, बट कोई बात नहीं, कुछ बच्चों को सुनने की आदत है तो बोल देते हैं। तो वो क्या करता था बेटा, वो क्लास में आता था, खुद ने तो पढ़ लिया, दूसरों को डिस्टर्ब करना, मिसगाइड करना। तो बेटा आप लोग अब इतने मैच्योर हो चुके हो, इतने टाइम से आपकी लाइव क्लासेस चल रही है, किसी भी टीचर की क्लास हो कभी ना कभी तो स्पैमिंग होती ही होती है, कभी ना कभी, ठीक है। अब कल बोर्ड का मतलब कुछ बोर्ड के एग्जाम्स चल रहे हैं, इतना इंपॉर्टेंट टाइम है, हर क्लास में I am trying कि आप क्लास में नोट्स लिख लो, कम से कम कंटेंट जाए, बेस्ट से बेस्ट आपको समझ आए। इस ड्यूरेशन में भी अगर कोई क्लास में स्पैम कर रहा है, अब्यूसिंग लैंग्वेज लिख रहा है, that means वो कितना खाली है, that means वो कितना खाली है। और जो लोग खाली है वो लोग दिमाग से डिस्टर्ब होते हैं थोड़े से, वो दिमाग से डिस्टर्ब होते हैं तो उनका जो मन होता है वो करते हैं, और जो मन होता है वो करते हैं, तो हमें उन्हें करने देना है, ठीक है। उनकी बातों पे थोड़ा सा कम ध्यान देना है, कम ध्यान देंगे तो हम डाइवर्ट नहीं होंगे, डाइवर्ट नहीं होंगे तो हम हमारे कंटेंट पे फोकस कर पाएंगे। अब ऐसे नालायक क्लास में आ गए तो दो बातें उनके बारे में बोलनी पड़ी, दो मिनट खराब हुए ना बेटा अपने, मेरा भी और तुम्हारा भी, ठीक है। यस, तो दूसरा का टाइम वो ऐसे ही वेस्ट करते हैं। आप लोग बहुत बहुत अच्छे बच्चे हो जिनके एग्जाम्स चल रहे हैं, फिर भी वो अपनी क्लास अटेंड कर रहे हैं, तो hats off for those students जो अभी भी सीरियस हैं अपने आप को लेकर। और ये जो है ना ये चतुर क्लास में, इनका कुछ नहीं होना, ये हर साल हर बैच में दिखाई देते हैं। ऑफलाइन में भी यही होता था, ऑनलाइन में भी यही हो रहा है, क्योंकि कोर्स सस्ता है तो क्या करें बेचारे, क्या करें, चलो कहीं जाके स्पैम ही कर लेते हैं, कोई इनसे बात बात तो करता नहीं है, इनकी हरकतें ऐसी हैं, कौन इनसे बात करेगा। तो इनका काम है जब मन करे जिस क्लास में आ जाते हैं और आकर स्पैम करते हैं और पढ़ने वाले बच्चों को टाइम वेस्ट करते हैं, ठीक है।
स्टूपिड एकदम। चलो बेटा आ जाओ, समझ में आना चाहिए, हम जो पढ़ रहे थे हम उस पर आ जाते हैं वापस। तो ऐसे साइलेंसर्स पे ध्यान नहीं देना है, आते जाते रहते हैं, आगे भी आएँगे, कॉलेज में भी मिलेंगे, ठीक है ना, कॉलेज में भी मिलेंगे। <clears throat> चलो बेटा, देयर इज नो शेयरिंग, यहाँ पे ना तो इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग होती है, ना इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, ना ही ओवरलैपिंग होती है, किस किस के बीच में, मेटल और लिगेंड के बीच में। तो भाई होता क्या है यहाँ पर, लिगेंड एंड मेटल को हम पॉइंट चार्जेस मानकर चलते हैं। पॉइंट चार्जेस बोले तो पॉजिटिव नेगेटिव, छोटे छोटे चार्ज हमने इनको मान लिया एक पॉइंट की तरह। क्लियर बेटा? एंड अट्रैक्शन बेटा, ऑपोजिटली चार्ज आयंस के बीच में कौन सा अट्रैक्शन होता है? Purely electrostatic force of attraction between two oppositely charged ions. अगर आपका लिगेंड न्यूट्रल है, अब क्वेश्चन अराइज होता है ना कि मैम अगर नेगेटिव लिगेंड है तब तो चलो मान लिया कि आपका central metal atom positively charged है, जो कि हर कॉम्प्लेक्स में होता ही है। क्लियर? तो वो पॉजिटिव चार्ज की तरह बिहेव कर रहा है। लेकिन अगर न्यूट्रल लिगेंड है, अगर आपका लिगेंड न्यूट्रल है तो आप उसको कैसे मान के चल रहे हो कि आपका जो कॉम्प्लेक्स है वो डाइपोल की तरह बिहेव कर रहा है? तो बेटा जो लिगेंड होता है, जो न्यूट्रल होता है, लाइक वाटर हो गया, अमोनिया हो गया, जो न्यूट्रल लिगेंड होते हैं उनमें भी तो नेगेटिवली चार्ज आयंस होते हैं, वो खुद भी तो डायपोल शो करते हैं। तो जो न्यूट्रल होते हैं तो जो उसका पार्शियली नेगेटिव चार्ज होता है, पार्ट होता है लिगेंड का, वो अट्रैक्ट होता है towards central metal atom. Clear? वो क्या होता है बेटा? Central metal atom. क्लियर? तो अब मैंने जो आपको जो पॉइंट्स बताए थे वही हम डिस्कस करते हैं। इन एब्सेंस ऑफ लिगेंड, जब तक लिगेंड नहीं होता, जब तक लिगेंड नहीं होता, जो हमारे पास डी ऑर्बिटल्स होते हैं, डी के कितने ऑर्बिटल्स होते हैं बेटा? D X Y, D Y Z, D Z X, D X square Y square, D Z square, पाँच डी ऑर्बिटल होते हैं जिनको हम कहते हैं डी जनरेट ऑर्बिटल। बेटा डी जनरेट ऑर्बिटल का मतलब होता है वो ऑर्बिटल्स जिनकी एनर्जी बराबर है, जिनकी एनर्जी सिमिलर है, वो डीजनरेट ऑर्बिटल्स होते हैं जिनकी एनर्जी बराबर होती है। लेकिन जैसे जैसे लिगेंड अप्रोच करता है, किसे अप्रोच करता है? Central metal atom. हमें तो अप्रोच का मतलब भी एक ही पता होगा, ये स्पैमर्स के लिए, पढ़ने वाले बच्चों के लिए नहीं है। क्लियर? तो फिर क्या होता है बेटा? स्प्लिटिंग हो जाती है, स्प्लिट हो जाते हैं। अभी तक सबकी एनर्जी बराबर थी, लेकिन जैसे ही लिगेंड ने सेंट्रल मेटल एटम को अप्रोच किया, वो डी के जो पाँच ऑर्बिटल्स है उनकी स्प्लिटिंग हो जाती है। स्प्लिटिंग कैसे होती है बेटा? जो इन बिटवीन द एक्सिस वाले होते हैं वो अभी भी एक साथ हैं, और जो ऑन द एक्सिस वाले हैं वो अभी भी एक साथ हैं, जिन्हें हम टी टू जी और ई जी के नाम से जानते हैं। क्लियर? ये देखो आ गए क्लास में मोहम्मद सैफ जी, नहीं मोहम्मद फैज जी।
और अभी भी देखना, उनके कमेंट्स देख लेना आप। मन तो है इन्हें ब्लॉक करवा दिया जाए, लेकिन मैं भी पेशेंटली वेट कर रही हूँ कि इनकी कितनी क्षमता है। क्लियर कि ये कब तक और किस लेवल तक स्पैम करेंगे क्लास में। जब से जब से आए हैं तब से इनका एक ही काम है। क्या नेगेटिव क्लास को बताना है वो ये बताते हैं। इनको पढ़ने, देखो प्लीज़ रिपीट, ये रिपीट करते रहेंगे। बोलना नहीं चाहिए बीइंग अ टीचर मुझे ये सारी चीज़ें, लेकिन ये बच्चे प्रोवोक करते हैं ऐसा बुलवाने के लिए। प्लीज़ रिपीट बेटा, रिपीट अगर देखना है तो लेक्चर को फिर से देखें। क्लियर? लेक्चर को वापस देखें बेटा, आप जैसे बच्चों के लिए ही रिकॉर्डेड लेक्चर्स है। Clear? That d orbitals takes place, this is called crystal field splitting. Clear? उसे हम क्या कहते हैं बेटा? क्रिस्टल फ़ील्ड स्प्लिटिंग कहते हैं। तो अगर हम डी ऑर्बिटल्स की बात करें बेटा, तो हमारे पास डी के पाँच ऑर्बिटल्स होते हैं। कौन से बेटा? D X Y, D Y Z, D Z X, D X Z, D Y Z. ये पाँच ऑर्बिटल्स होते हैं। ये क्या कर दिया मैंने? D X Y, D Y Z, D Z X, ये तीनों जो होते हैं बेटा, ये इन बिटवीन द एक्सिस होते हैं। क्लियर? और बाकी दो कौन से होते हैं बेटा? D X square Y square and D Z square. ये दोनों कौन से होते हैं बेटा? ऑन द एक्सिस वाले होते हैं। क्लियर? तो इनके अब हम शेप्स देख लेते हैं। क्लियर? यस बेटा, तो अब हम इनके शेप्स की बात करते हैं। क्या शेप्स होते हैं इनके, देखना बेटा ध्यान से। क्लियर? डी एक्स वाई देखना बेटा, डी वाई जेड जो इन बिटवीन द एक्सिस वाले, पहले उन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं, और डी जेड एक्स। तो बेटा डी एक्स वाई को हम कैसे पढ़ते थे? बस लास्ट फाइव मिनट्स बेटा। बेटा अगर ये एक्स एक्सिस है और अगर ये वाई एक्सिस है, तो डी एक्स वाई का ऑर्बिटल क्या होता है बेटा? बेटा सईम खान जी पूछ रहे हैं मैम डीजनरेसी लिफ्टेड का क्या मतलब है? बेटा डीजनरेसी जो अभी तक मेंटेन्ड थी, जहाँ पर पाँचों डी ऑर्बिटल की एनर्जी बराबर थी, अब वो लिफ्ट हो गया, अब वो स्प्लिट हो गया, अब वो टूट गया। क्लियर बेटा? देखो ध्यान से, अगर ये एक्स और एक्सिस है, वाई एक्सिस है, तो ये अपना डी एक्स वाई है। डी वाई एक्स क्या होता है बेटा? अगर ये अपना आ, एक ही बात हो गई ना ये तो, D X Y D Y Z, तो डी वाई जेड क्या हो जाएगा बेटा? अगर ये वाई एक्सिस है और अगर ये जेड एक्सिस है, तो इन दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है डी वाई जेड। और डी जेड एक्स क्या होता है बेटा? ये एक्स एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, तो एक्स जेड इसके बीच में होता है। वहीं पे जो दो हमारे पास ऑन द एक्सिस वाले होते हैं वो कौन से होते हैं बेटा? D X square Y square and D Z square. तो वो क्या होंगे बेटा? D X square Y square, ये हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस। तो D X square Y square कैसे होगा? ये ग्यारहवीं क्लास की चीज है बेटा जो मैं रिवाइज करा रही हूं बस।
ऑन द एक्सिस और डी जेड स्क्वायर कैसा होगा? इस तरीके से। क्लियर? तो ये डी के जो पाँच ऑर्बिटल्स होते हैं, कल हम पढ़ेंगे बेटा इनकी स्प्लिटिंग के बारे में। क्लियर? कल हम इसे कवर करेंगे। आज हमारा थोड़ा सा टाइम क्लियर, क्लियर, थोड़ा सा टाइम वेस्ट हो गया कुछ बच्चों को समझाने में। रेस्ट, रेस्ट यहाँ पर थोड़े से कुछ बच्चे नालायक थे, थोड़ा सा हमारा लैग हो गया था नेट, कोई बात नहीं, कल हम इसे ध्यान से समझेंगे। यहीं से स्टार्ट करूँगी बेटा जहाँ पे मैंने स्टॉप किया, लेकिन जो बातें मैंने आपको समझाई हैं, जो बातें मैंने आपको बोली हैं, उन्हें ध्यान से रिवाइज करके रिकॉल करके आना। इतना नोट्स ज्यादा नहीं है, कंप्लीट कर लेना। कल हम स्प्लिटिंग सीखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीखेंगे, बहुत सारी एप्लीकेशंस पढ़ेंगे, ठीक है बेटा। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आप लोगों का मैं क्लास का टाइम नहीं खींचूँगी, जस्ट बिकॉज आज हमारा लैग हो गया था, कोई बात नहीं, आपका भी टाइम किल हुआ है। कल हम वापस इस क्लास को कंटिन्यू करेंगे। मोस्ट प्रोबेबली कल हमारा लास्ट क्लास होगा, देखते हैं वेडनेसडे अगर क्लास मिल जाए तो सीएफटी कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो कंसेप्ट यहाँ तक हो गया है बेटा, सिर्फ एक बार नोट्स अपने कंप्लीट कर लेना, रेस्ट हम कल शुरू करते हैं, ठीक है। So all the very best बच्चों, all the very best for your exams also, all the very best for your preparation also. बिल्कुल नर्वस मत हो यार, तुम लोगों ने बहुत मेहनत की है, तुम पे टीचर्स को भरोसा है, तो तुम्हें किस बात की टेंशन लेनी है, ठीक है। बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी है बेटा आप लोगों को, मस्त होके अपने सारे एग्जाम्स देने हैं, मस्त होके एकदम अपने सारे एग्जाम्स देने हैं, ठीक है। और आप लोग के पेपर बहुत अच्छे होंगे, इस चीज की बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है बेटा। पेपर टाइम पे हम लोग थोड़ा नर्वस हो जाते हैं, लेकिन आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। क्लियर? तो एक मोटिवेशन लाइन उन बच्चों के लिए जो सीरियसली पढ़ रहे हैं, जो स्पैमर्स हैं उनके लिए, आओ तो वेलकम, जाओ तो भीड़ कम। ना पूछो कि मेरी मंजिल कहाँ है, ना पूछो कि मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफर का इरादा किया है। ना पूछो कि मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफर का इरादा किया है। ना हारूँगा हौसला उम्र भर, ना हारूँगा हौसला उम्र भर, ये मैंने किसी से नहीं खुद से वादा किया है, ठीक है। So all the very best बच्चों, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, आपके पेपर्स बहुत अच्छे होंगे। अगर पहला पेपर कोई खराब हो भी गया है तो घबराना नहीं है यार, कोई बात नहीं, आगे के लिए बेस्ट प्रिपरेशन करना है, ठीक है। So all the very best बच्चों, मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक थोड़ा बहुत रिवाइज कर लेना, ठीक है। रेस्ट में कल पूरी क्लास में क्विक रिवीजन करा दूँगी, ठीक है। थैंक यू बच्चों, मिलते हैं कल, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।